आज हम बनाएंगे काले चने की ऐसी नई सब्ज़ी जो आपने आज से पहले कभी नहीं खाई होगी। ये इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है कि आप इसके आगे चिकन, मटन, यहाँ तक कि आप कोई भी सब्ज़ी भूल जाएंगे जो भी आपकी पसंदीदा होगी। ये बहुत ही यमी बनती है। अगर आपको आज की काले चने की नई रेसिपी पसंद आती है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
काले चने की नई सब्जी बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे डेढ़ cup जितने भीगे हुए काले चने। सात से आठ घंटे के लिए आप इन्हें पानी में भिगो के रखें ताकि ये अच्छे से फूल जाएं और सॉफ्ट हो जाएं। उसके बाद हम इसे पीसेंगे। तो आपको एक ब्लेंडिंग जार में या ग्राइंडिंग जार में इनको डाल देना है और इसी के साथ हम इसमें हरी मिर्च डाल देते हैं। तो काले चनों को आपको अच्छे से धो लें, पानी निकाल दें, फिर सीधा जार में डाल दें। साथ ही में मैंने लहसुन डाल दिया है और एक छोटा चम्मच जितना जीरा डाल दिया है और नमक डाल देते हैं। तो यहाँ पे एक छोटा चम्मच हम नमक डाल देंगे और आधे cup जितना पानी डाल देंगे। तो लहसुन से और हरी मिर्ची जीरा से इसका जो स्वाद है वो बढ़ जाएगा। तो इसको ढक्कन को बंद करके हम इसे पीस लेंगे। आपको एक पेस्ट बना लेना है इस तरीके का। ये देखिए, इस तरीके का आपको थिक पेस्ट ही बनाना है, पतला पेस्ट नहीं बनाए। तो आप पानी डालें थोड़ा सा ताकि अच्छे से पिस जाए और उसके बाद आपको ये पेस्ट बना लेना है। पेस्ट को हमें थाली पे सेट करना होगा, तो उसके लिए हम यहाँ पे थाली पे ऑयल लगा देते हैं और इसे ग्रीस कर देते हैं। आप थाली इसी साइज़ की लें और इसे अच्छे से ग्रीस कर दें। उसके बाद ये जो पेस्ट हमने तैयार किया है वो डाल देंगे। तो सारा पेस्ट मैंने नहीं डाला है, दो छोटे चम्मच पेस्ट मैंने जार में ही छोड़ दिया है। पेस्ट डालने के बाद आप इस थाली पे अच्छे से इसको स्प्रेड कर दें, पूरी तरह से इसे लेवल कर दें। लेवल करने के बाद इसे आप एक तरफ रख दें इस तरह से टैप करके, ताकि ये सेट रहे। तो इसे हमने टैप करके रख दिया है साइड में। इसका जो काम है वो बाद में हम करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जार में अभी भी पेस्ट बचा हुआ है, तो दो बड़े चम्मच मैंने पेस्ट जो है बचा दिया है। इससे जो हमारी सब्ज़ी है उसका टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा। तो इसी में हम पीस लेंगे प्याज। तो एक medium साइज़ की कटी हुई प्याज डाल दी मैंने और एक inch अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्ची डाल देंगे इसमें और थोड़ा सा पानी डालकर इसको हम पीस लेते हैं। इसे आपको ब्लेंड कर लेना है अच्छे से ताकि इसका पेस्ट तैयार हो जाए। तो काले चने की सब्ज़ी के लिए हमारा ये जो पेस्ट है बनके तैयार हो गया है। इसे हम साइड में रखेंगे और बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो यहाँ पे कढ़ाई में मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। फिर हम इसमें तेज़पत्ता डाल देते हैं, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे इसमें और एक डाल देंगे इसमें बड़ी इलायची, तीन से चार इसमें लौंग डाल देंगे। इनको हल्का सा क्रैकल होने देते हैं, भुन जाने दें। उसके बाद हम इसमें तैयार किया हुआ पेस्ट डाल देंगे। तो जो जार में पेस्ट था आपको इस स्टेज पे डालना है और इसको हम चला देते हैं अच्छे से। इसमें चना भी डला हुआ है पेस्ट में, तो ये बहुत ही डेलिकेटेड होता है, बहुत जल्दी जल्दी चिपकता है। तो इसको चला देने के बाद इसमें लहसुन डाल देते हैं हम। एक बड़ा चम्मच लहसुन मैंने ग्रेट करके लिया हुआ है, यानी घिसा हुआ है।
आप चाहें तो लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं इसमें, या फिर लहसुन को पेस्ट के साथ ही पीस ले जब आपने प्याज वगैरह पीसी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेस्ट को मैंने अच्छे से चला दिया है। अच्छे से आपको हल्का सा इसको भून देना है। उसके बाद हम इसमें मसाले डालना शुरू करेंगे। तो मसाले में ज़रा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर डाल देंगे एक छोटा चम्मच, इसी के साथ डाल देंगे जीरा पाउडर एक छोटा चम्मच, और यहाँ पे आप Sabzi masala डाल दें। तो एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे Sabzi masala डाल दिया है, किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। उसके बाद आपको इसको स्टर कर देना है। तो अच्छे से हमने इसको चला दिया है ताकि मसाला भुन जाए। मसाला जैसे ही हल्का सा भुनेगा, अभी इसको भुनने में वैसे बहुत समय लगेगा, लेकिन हमने हल्का सा मसाला भून दिया है तो इसमें ये पानी डाल देते हैं। तो जार को रिंस करके हम इसमें पानी डाल देंगे और उसके बाद इसे चला दें। आप देख सकते हैं मसाला अभी काफ़ी कच्चा है तो इसको हमें अच्छे से भूनना है अभी। इसी स्टेज पे हम इसमें टमाटर भी डाल देते हैं जो हमने अभी तक नहीं डाले। तो रफली कटे हुए हमें टमाटर डाल देने हैं, दो medium साइज़ के रफली ही काट के डालें। हमें यहाँ पे टमाटर का पेस्ट नहीं लेना है, इस तरह से आप रफली कटे हुए टमाटर डाल दें और इसे हम चला देते हैं। अभी हम इसमें एक cup जितना पानी डाल देंगे। पानी आप इस स्टेज पे ज़्यादा इस्तेमाल करें क्योंकि हम यहाँ पे स्टीम भी करने वाले हैं चने को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है। अब आपको एक कटोरी रखनी है, ये तरीका जो थोड़ा है थोड़ा नया है, तो आपको एक कटोरी रखनी है इस तरह से कढ़ाई के अंदर, फिर इसमें ये पानी डाल देना है ताकि ये स्टेबल हो जाए इसमें, तो वज़न की वजह से ये स्टेबल रहेगी। और इस कटोरी के ऊपर आपको ये प्लेट रख देनी है, जो ये चने वाली हमारी प्लेट है इसे रख देना है आपको। और इस पेस्ट को हमें स्टीम करना है अच्छे से। आप चाहें तो ये जो प्रोसेस है अलग से भी कर सकते हैं किसी बर्तन में, लेकिन अगर हम इस तरह से इस प्रोसेस को करेंगे तो ये जल्दी हो जाएगा, टाइम की बचत होगी, सब्जी भी जल्दी बनेगी। तो यहाँ पे सात से आठ मिनट के लिए मैंने इसे अच्छे से स्टीम कर लिया है जब तक ये ऊपर से पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए। प्लेट को हम निकाल के एक तरफ रखेंगे और कटोरी भी निकाल के एक तरफ रख देंगे। अभी आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारा पानी है, हमें इसे अच्छे से भुनना होगा तो पहले हम इसे चला देते हैं। तो जैसे जैसे आप इसे चलाते रहेंगे ये थिक होने लगेगा और ये जो ऑयल है रिलीज़ कर देगा मसाला। और यहाँ पे ये जो हमारा पेस्ट है जो स्टीम किया है हमने, इसे हम फ्रीज़र में रख देते हैं सिर्फ पाँच मिनट के लिए। ये देखिए ये सूखने लगा है तो इसने किनारे भी छोड़ दिए हैं अपने आप से, ये बहुत ही ईजिली रिमूव हो जाएगा प्लेट से। तो इसे हम फ्रीज़र में रखेंगे। और यहाँ पे हमारा ये जो पेस्ट है ना भुन रहा है, ये देखिए अच्छे से भुन गया है ये, इसने ऑयल पूरी तरह से सेपरेट कर दिया है। मसाला आपका ऐसा ही भुन जाना चाहिए, तभी ग्रेवी का जो टेस्ट है वो अमेजिंग आने वाला है।
इस सब्ज़ी का जो स्वाद है थोड़ा थोड़ा गट्टे की सब्ज़ी जैसा भी होता है, बल्कि उससे भी ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। आप इसे एक बार ज़रूर बना कर देखें। तो मसाला जैसे ही हमारा भुना है, हमने इसमें एक Kasuri methi डाल दी है, एक बड़ा चम्मच। Kasuri methi थोड़ी ज़्यादा डालें, उसके बाद हम इसे चला देते हैं। Kasuri methi बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगी इसमें। अच्छा हमारा मसाला यहाँ पे भुन गया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से इसने ऑयल को रिलीज़ कर दिया है। ये देखिए मसाला हमारा कितना अच्छा भुना है। जितना अच्छा मसाला भुनेगा सब्ज़ी हमारी उतनी ही अच्छी बनेगी। अब आपको यहाँ पे पानी डाल देना है। मैं यहाँ पे ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी ही बना रही हूँ। अगर आप पतली ग्रेवी चाह रहे हैं तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। तो यहाँ पे अपने पसंद से आप इसमें पानी ऐड कर दें। तो थोड़ा सा पानी मैंने और डाल दिया इसमें और इसको हम मिला देते हैं। इसके बाद हम इसमें नमक डाल देते हैं। तो स्वाद के हिसाब से आप नमक डाल दें। इसे हम चला देते हैं। चला देने के बाद आपको इसको ढक देना है ताकि ये जो पानी हमने डाला है ये पक जाए। चार से पाँच मिनट के लिए इसे पक जाने दें। ये जो हमारा पेस्ट है ना, ये भी अच्छे से सेट हो गया है। फ्रीजर से मैंने इसे बाहर निकाल दिया है। पाँच मिनट से ज़्यादा समय नहीं लेगा ये, एकदम सेट हो जाएगा। अब आपको इसको काट लेना है। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इसको पहले लंबा कट कर रही हूँ, फिर इस तरह से इसके स्क्वायर पीसेस कट कर देंगे। आप अपने पसंद से भी काट सकते हैं, आप चाहे तो काजू कतली की शेप भी दे सकते हैं इसे। ये खाने में बहुत अच्छा लगता है, ये देखिए। आप इसे ऐसे भी हल्का सा फ्राई करके खाएंगे तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो हो गई हैं हमारी चने की बर्फ़ियाँ तैयार। ये देखिए कितनी ज़्यादा अमेजिंग लग रही हैं, बहुत ही अच्छे से स्टीम भी हैं और सेट भी हो गई हैं और मुलायम भी हैं। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा हार्ड है। तो इनको हम निकाल देते हैं। आप देख सकते हैं प्लेट से भी ये बहुत ही आसानी से अलग हो जा रही है। हमने इनको इतने सुंदर पीसेस में कट कर लिया है। अब हम इन्हें डाल देते हैं। तो यहाँ पे चार पाँच मिनट बाद आप ढक्कन खोलेंगे तो आपको दिखेगा कि हमारा ये जो पानी है इसमें पक गया है अच्छे से। अब जो है टाइम आ गया है चने की जो पीसेस डालने का। तो ये सारे पीसेस हम इसमें डाल देते हैं और उसके बाद हम इसे चला देंगे। तो सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट डन हो गई है, हमें ज़्यादा समय अब बिल्कुल भी नहीं लगेगा। इसको हम पहले चलाएंगे अच्छे से। चने की ये जो बर्फ़ियाँ हैं ये बहुत ही सॉफ्ट है, तो ज़्यादा समय ये बिल्कुल नहीं लेंगी। हम इसे थोड़ी देर के लिए बस कवर करेंगे। तो दो मिनट के लिए आप इसे कवर कर दें ताकि ये हल्की से सॉफ्ट हो जाए। दो मिनट से ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगेगा। ढक्कन हटाएंगे इसका। तो पहले इसे हम चलाएंगे अच्छे से। और आप देख सकते हैं मेरी यहाँ पे जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी है। अगर आपको पतली रखनी है तो आप पतली भी रख सकते हैं। लास्ट में इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जितना Garam masala और हरा धनिया। हरा धनिया से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इन दोनों को आपस में मिक्स कर देंगे अच्छे से।
और ये हमारी काले चने की नई सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो गई है। गैस को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करें आप। ये सब्ज़ी इतनी ज़्यादा अमेजिंग लगती है कि इसे कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि आपने इसे कैसे बनाया है। गैस तो कोई कर ही नहीं सकता है कि ये काले चने से बनी होगी। अगर आपको आज की इनोवेटिव रेसिपी पसंद आई हो ना तो इस वीडियो को सबसे ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे ट्राई ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।